जय हिंद एवरीवन। दो दिन से आप लोग का क्लास नहीं चल पाया था, तो इसके लिए मैं आप सभी लोगों से माफ़ी चाहता हूं। इसमें मेरा कोई गलती नहीं है मेरे भाई। एक दिन तो मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब हो गया था, जैसे बोलने में ना मतलब जैसे लग रहा था कि आवाज़ ही नहीं निकल रहा है, गला भी बैठ गया था। दूसरा नंबर, जैसे ये जो लाइट लग रहा है ना, इसकी वजह से आँख में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था। लेकिन टेंशन ना लो, आज मैं पूरा व्यवस्था लेकर आया हूँ और आज आप लोग का मैराथन क्लास होने वाला है, ठीक है ना। कल से अग्निवीर जीडी का पेपर चालू हो जाएगा, तो जैसे ही पेपर चालू होगा, कल पहलवान भाई का कल भी कल ही पेपर है पहले दिन, तो मतलब जितना भी प्रश्न कल पूछा जाएगा ना, वो पूरा का पूरा प्रश्न आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप लोगों को कल वाले प्रश्नों पर ज़्यादा फोकस करना है। अभी मतलब ज़्यादा नए नए प्रश्न पढ़ने का जरूरत नहीं है, ठीक है ना। जितना करंट अफेयर्स पढ़ चुके हो, जितना पुराना जीके जीएस पढ़ चुके हो, तो वही आप लोगों को रिवीजन करते रहना है, ठीक है ना। और इस वीडियो में मैं सारा का सारा रिवीजन कराऊंगा। ये जो तीन सौ प्रश्न लेकर आया हूं ना, इसमें से आपके जैसे एक सौ पचास प्रश्न जीके मतलब सामान्य ज्ञान के रहने वाले हैं और एक सौ पचास प्रश्न जीएस मतलब सामान्य विज्ञान के रहने वाले हैं। अगर आप लोग इस चैनल से रेगुलर क्लास करते हो तो इन तीन सौ प्रश्नों में से कम से कम आपका दो सौ अस्सी से अधिक प्रश्न सही होना चाहिए, ठीक है ना। अब देखो यार, मैं जैसे जितना भी प्रश्न आप लोगों को कराया हूं ना, मैं जब अगली बार पेपर देने गया था तो जिस टाइप के प्रश्न पूछे गए थे उस टाइप के पूरे प्रश्न मैं आप लोगों को करा चुका हूं। बहुत ज़्यादा तो मैं नहीं क्लास कराया हूं, मतलब वही लिमि, जैसे लिमिट भरी क्लास कराया हूँ, लेकिन जो भी कराया हूँ ना, बहुत सटीक सटीक क्वेश्चन मैं आप लोगों को दिया हूँ, ठीक है ना। और देखो, जितना लोग अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हो और आपका पेपर थोड़ा लेट है, जैसे तेईस तारीख को है, चौबीस तारीख को है, पच्चीस तारीख को है, तो आप लोग फटाक से जाओ प्ले स्टोर से Nilesh defence career application download कर लो। अभी तो आप लोगों को उतना फायदा नहीं होगा, ठीक है ना, जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं उन्हीं लोगों को फायदा होगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं दो तीन दिन क्या पढ़ूँ क्या पढ़ूँ, नहीं समझ आ रहा है कुछ, बहुत ज़्यादा प्रश्न आपके सामने आ जा रहा है, तो ये जो Nilesh Defence Career application है ना, इसको डाउनलोड करके रजिस्टर करके अपना आईडी पासवर्ड बना लो। जब अंदर जाओगे तो फ्री में ही आप लोग को प्रीवियस एग्जाम में जैसे पिछले साल जितने भी प्रश्न पूछे गए थे उसका पूरा का पूरा जीके जीएस आप लोग को मेरे एप्लीकेशन में देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ सिर्फ उनचास रुपया पे करते हो तो दो हज़ार इंपॉर्टेंट जीके जीएस का प्रश्न देखने को मिल जाएगा, तीन सौ स्पेशल जीएस का प्रश्न देखने को मिल जाएगा, फिर टॉपिक वाइज पूरा जीके के प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, फिर टॉपिक वाइज पूरा जीएस के प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको करंट अफेयर्स के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें से भी आप लोग देख सकते हो। और पेपर देने जाने से पहले मॉक टेस्ट आप लोग को लगाना बहुत जरूरी है। मॉक टेस्ट का प्राइस भी सिर्फ उनचास रुपया है, तो वहां से भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने प्रश्नों के तरफ।
और सबसे पहले हम लोग सामान्य ज्ञान का प्रश्न देखेंगे, ठीक है ना। पहले हम लोग 150 सामान्य ज्ञान का प्रश्न देखेंगे, उसके बाद से फिर 150 सामान्य विज्ञान का प्रश्न देखेंगे। आपका सबसे पहला प्रश्न दिया है, ध्यान से सुनते जाना, और आज ये लंबा क्लास होने वाला है तो मुझे आराम से बोलना पड़ेगा, नहीं तो मेरा गला वाला फिर से बैठ जाएगा, ठीक है ना। और दूसरा नंबर, ये चश्मा मैं लेकर आया हूँ तो इसको हमें लगा लेना चाहिए क्योंकि हमारे आँख में थोड़ा लाइट लग रहा है, तो इसको मतलब कोई ऐसा नहीं है कि मेरा आँख बहुत ज़्यादा खराब हो गया है, लेकिन भाई मतलब लाइट की वजह से थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा है, लाइट बहुत तेज है, ठीक है ना। तो आप लोगों को नहीं ना कुछ दिक्कत हो रहा है इससे बता देना कमेंट में, ठीक है ना। वैसे आप लोगों को सिर्फ मेरे बातों को सुनना है ध्यान से और देखना है कि आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है। आपका सबसे पहला प्रश्न है कि माउंट एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? संतोष यादव, बछेंद्री पाल, कुमारी रीता फरिया और कल्पना चावला। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? माउंट एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला बछेंद्री पाल है। पूछ देगा माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने वाली दो बार जैसे महिला कौन है, दो बार माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने वाली महिला कौन है? तो ये है आपका संतोष यादव, ठीक है ना। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला जो है ना वो आपका कल्पना चावला है। माउंट एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला बछेंद्री पाल है। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली महिला संतोष यादव है। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला आपका कल्पना चावला है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। गुरुदेव के नाम से किसे जाना जाता है? रविंद्रनाथ टैगोर, लाला लाजपत राय, लाल बहादुर शास्त्री और बाल गंगाधर तिलक है। तो गुरुदेव के नाम से किसे जाना जाता है? गुरुदेव के नाम से रविंद्रनाथ टैगोर जी को जाना जाता है, ठीक है ना। गुरुदेव के नाम से किसे जाना जाता है? तो गुरुदेव के नाम से रविंद्रनाथ टैगोर जी को जाना जाता है। गिनती करते जाना आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, ये रिवीजन क्लास है तो मैं ज़्यादा चारों ऑप्शन के बारे में नहीं बताने का कोशिश करूंगा क्योंकि 300 प्रश्न रहने वाले हैं, ठीक है ना। कोलकाता किस नदी के किनारे बसा है? साबरमती, हुगली, गोदावरी और राप्ती। इसका राइट आंसर आपका हुगली हो जाएगा। ये जो कोलकाता है ना, कोलकाता आपका हुगली नदी के किनारे बसा है। कोलकाता आपका हुगली नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। जैसे जैसे आपके आपके सामने प्रश्न आएगा ना, अगर आप भूले भी रहेंगे तो वो रिवीजन होते चला जाएगा और यही तरीका होता है पेपर से पहले मतलब रिवीजन करना ही सही रहता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय सेना का तोपखाना केंद्र कहाँ स्थित है? देवलाली, दिल्ली, लखनऊ और नासिक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय सेना का जो तोपखाना है ना वो देवलाली में स्थित है। और ये देवलाली कहाँ पर पड़ता है? ये जो देवलाली है ना ये महाराष्ट्र में पड़ता है। देवलाली कहाँ पर पड़ता है? देवलाली महाराष्ट्र में पड़ता है। महाराष्ट्र में जैसे नासिक मतलब एक जिला है, तो वहीं पर आपका देवलाली पड़ता है, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि पहले संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 23 भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? तो फ्रिंजेक्स 23 भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? जापान, अमेरिका, फ्रांस और रूस। तो इसका राइट आंसर आपका फ्रांस हो जाएगा, ठीक है ना। फ्रिंजेक्स 23 भारत और फ्रांस के बीच हुआ। फ्रिंजेक्स 23 भारत और फ्रांस के बीच हुआ। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी अधिकतम है? महाराष्ट्र, केरल, उत्तर प्रदेश और बिहार है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की आबादी अधिकतम है? तो उत्तर प्रदेश का आबादी अधिकतम है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, विलायत खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सितार से, सरोद से, शहनाई से और संतूर से। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विलायत खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो विलायत खां का संबंध आपका सितार से है, ठीक है ना। विलायत खां का संबंध आपका सितार से है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट करके लिखा हूँ, तो एक बार इसको भी आप लोग रिवीजन कर लो, जब सुने रहोगे ना तो ये बहुत काम आएगा। यहाँ पर लिखा गया है पंडित रविशंकर है, तो पंडित रविशंकर का संबंध आपका सितार से है। यहाँ पर लिखा गया है जाकिर हुसैन, तो जाकिर हुसैन का संबंध आपका तबला से है। यहाँ पर लिखा गया है बिस्मिल्लाह खां का संबंध शहनाई से है। शिव कुमार शर्मा का संबंध संतूर से है। हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध बांसुरी वादन से है। उमाशंकर मिश्र का संबंध सितार से है, ठीक ना। उमाशंकर मिश्र का संबंध सितार से है। कल जो आप लोगों का पेपर होगा ना, उसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भी भेज दूंगा। अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो तो फटाक से जाओ मेरे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाओ, nilesh vlogs के नाम से है, ठीक है ना। उसके बाद से मेरे व्हाट्सअप चैनल में भी जुड़ जाओ, एनडीसी के नाम से है। अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक और व्हाट्सअप चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको आप लोग एक बार चेक कर लेना, ठीक है ना। और कोई भर्ती निकाली जाएगी तो यहाँ से आप लोग को आसानी से पता चल जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा था? तो भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा था? कलवरी, कामिनी, अप्सरा और साइरस। भारत का जो पहला परमाणु रिएक्टर है ना, इसका राइट आंसर आपका अप्सरा हो जाएगा। Apsara is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? कानून और न्याय मंत्री, प्रधानमंत्री, भारत के राष्ट्रपति और नॉन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर भारत का राष्ट्रपति हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय की नियुक्ति कौन करता है? तो उच्चतम न्यायालय की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि तुम मुझे खून दो, तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, यह किसका नारा है? तो तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, ये सुभाष चंद्र बोस जी का नारा है, ठीक है ना। तुम मुझे खून दो मैं तुझे आज़ादी दूंगा, यह सुभाष चंद्र बोस जी का नारा है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट करके लिखा हूँ तो इसको आप लोग एक बार देख लो, रिवीजन कर लो। इंकलाब का नारा भगत सिंह दिए थे, करो या मरो का नारा महात्मा गांधी दिए थे, भारत छोड़ो का नारा भी महात्मा गांधी दिए थे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये नारा किसका है? ये मोहम्मद इकबाल जी का है, ठीक है ना। ये कई बार पूछा जा चुका है। पूर्ण स्वराज ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का है, वंदे मातरम ये बंकिम चंद्र चटर्जी जी का है, जय प्रका जय जवान जय किसान ये लाल बहादुर शास्त्री जी का है। यहाँ पर स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार लिखा गया है, तो ये आपका बाल गंगाधर तिलक जी का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोगों के दिमाग में ये गूंजना चाहिए। पेपर देने जाने से पहले ये लोग कहाँ के रहने वाले हैं वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि अगली बार वहाँ से प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है ना। और वो सारी चीज़ें मैं अपने एप्लीकेशन में पेड कोर्स में डाल दिया हूँ, और फ्री वालों के लिए तो सिर्फ प्रीवियस एग्जाम वाला जो पे, पे प्रश्न है ना वही मतलब डाला गया है, नहीं तो पेड वाले कहेंगे भाई हमें क्या मिल रहा है। और मैं पेड कोर्स में बहुत ज़्यादा कुछ डाला भी नहीं हूँ, मतलब लिमिट भर डाला हूँ जहाँ से प्रश्न पूरे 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 लड़ सकते हैं, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट है कि प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? तो प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? गोल्फ, फुटबॉल, पोलो और हॉकी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो प्रिंस ऑफ वेल्स कप है ना, ये गोल्फ से संबंधित है। Prince of Wales cup golf से संबंधित है। राइडर कप किससे संबंधित है? आपका जो राइडर कप है ना वो भी गोल्फ से संबंधित है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है, भारत में शांत शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, केरल, असम और अरुणाचल प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत में जो शांत घाटी है ना ये किस राज्य में स्थित है? केरल में स्थित है। Kerala is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि पानीपत का तृतीय युद्ध किसके किसके बीच में हुआ? बाबर और हेमू, बाबर और इब्राहिम लोदी, अहमद शाह अब्दाली और मराठा, पृथ्वीराज चौहान और मुहम्मद गौरी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पानीपत का तृतीय युद्ध किसके किसके बीच हुआ? तो पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ, ठीक है ना। पानीपत का तृतीय युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुआ। पानीपत का तृतीय युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में हुआ, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि पटना का पुराना नाम यहाँ पर रहेगा। पटना का पुराना नाम क्या है? तो वो पाटलिपुत्र, इंद्रप्रस्थ, अवध और नॉन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर पाटलिपुत्र हो जाएगा। पटना का पुराना नाम आपका पाटलिपुत्र है। रजत क्रांति का संबंध किससे है? तिलहन से, अंडा उत्पादन से, झींगा उत्पादन से और फसलों से संबंधित। तो आपका ये जो रजत क्रांति है ना, इसका संबंध आपका अंडा उत्पादन से है। रजत क्रांति का संबंध आपका अंडा उत्पादन से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि तमिलनाडु के मुख्य न्यायाधीश कौन है? देखो मेरे भाई, मतलब कहीं से भी जैसे मुख्य न्यायाधीश के बारे में पूछ सकता है, क्योंकि अगले बार इस टाइप के प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है ना। तो जो तमिलनाडु के मुख्य न्यायाधीश हैं वो संजय वीर गंगापुरवाला हैं। तमिलनाडु के मुख्य न्यायाधीश, सभी लोगों को अपने अपने राज्य के जो मुख्य न्यायाधीश है ना उसके बारे में पता होना चाहिए। अभी आप लोग मतलब अपने राज्य का क्लास समाप्त होने के बाद देख लेना कि मतलब आ, कौन है मुख्य न्यायाधीश। तमिलनाडु के मुख्य न्यायाधीश संजय वीर गंगापुरवाला हैं। नेक्स्ट है, डस्टली का अभ्यास भारतीय थल सेना ने किस देश के सहयोग से आयोजित किया? Kyrgyzstan, Uzbekistan, Afghanistan, none of these. तो इसका राइट आंसर उज्बेकिस्तान हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? डिगबोई में, ठीक है ना। Digboi is right answer. हम लोग के पास ज़्यादा टाइम नहीं है, रिवीजन करना है, तो हम लोग थोड़ा फास्ट चलते हैं। योजना आयोग की स्थापना कब हुई? योजना आयोग का स्थापना 1950 में हुआ। योजना आयोग का स्थापना 1950 में हुआ। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? जैसे मैं प्रश्न पढ़ रहा हूं वैसे आप लोगों को आंसर दे देना है, ठीक है ना। क्रिकेट पिच की जो लंबाई होती है वो 22 गज होती है। क्रिकेट पिच की लंबाई 22 गज होती है, ठीक है ना। आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है कि तारों के बड़े समूह को क्या कहते हैं? तारों के बड़े समूह को क्या कहते हैं? तो तारों के बड़े समूह को आकाशगंगा कहते हैं। तारों के बड़े समूह को आकाशगंगा कहते हैं। आपका नेक्स्ट है, अमरनाथ गुफा कहाँ पर स्थित है? अमरनाथ गुफा कहाँ पर स्थित है? अमरनाथ गुफा जम्मू कश्मीर में स्थित है। अमरनाथ गुफा कहाँ पर स्थित है? अमरनाथ गुफा जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, आर्य समाज के प्रमुख व्यवसाय क्या था? कृषि, पशुपालन, व्यापार और नॉन ऑफ these. तो आर्य समाज का प्रमुख व्यवसाय जो था ना वो आपका कृषि था। आर्य समाज का प्रमुख व्यवसाय आपका कृषि था। कृषि इज राइट आंसर, ठीक है ना। कुछ लोग सोच रहे होंगे चारों ऑप्शन के बारे में मैं क्यों नहीं बता रहा हूँ, तो ये रिवीजन क्लास है और मैं सिर्फ रिवीजन करा रहा हूँ। बस आप लोगों को अपने आप को देखना है कि कितना प्रश्न सही कर पा रहे हो, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे मैं प्रश्न पढ़ रहा हूँ आप अपने दिमाग में सोच लो कि हाँ यही इसका आंसर होगा। कौन से जानवर का रक्त ठंडा होता है? तो ये जो गिरगिट होता है ना मेरे भाई, गिरगिट का रंग रक्त मतलब खून ठंडा होता है। गिरगिट अपना रंग बदलते रहता है, ये भी आप लोगों को पता होगा, लेकिन आप लोग को अपना रंग नहीं बदलना है। आप लोगों को फौज का वर्दी चाहिए तो फौज का वर्दी ही चाहिए।
नेक्स्ट है, वर्तमान में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है? Shiv Pratap Shukla, doctor Anand Bose, S Abdul Nazeer, Arif Mohammad Khan. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका right answer Anand, doctor Anand Bose हो जाएगा। वर्तमान में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल आपके आनंद बोस हैं, ठीक है ना। आप लोग अपने कॉपी में लिख लो, अगर नहीं पूछा जाएगा ना तो कल पेपर देकर आकर हमसे कहना। अपने भारत में जितने भी राज्यपाल राज्य हैं, इस राज्य के मतलब चाहे राजधानी हो, यहाँ से एकदम आपके पेपर में पूछे ही जाने हैं, ठीक है ना, ध्यान से सुन लो। चाहे राजधानी हो, चाहे राज्यपाल हो, चाहे राज्यपाल हो, चाहे मुख्यमंत्री हो, ठीक है ना, चाहे मुख्यमंत्री हो, ये मतलब यहाँ से आपके पेपर में हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछे जाएंगे तो पूछे जाएंगे। तो इसको आप लोगों को एकदम बढ़िया से पढ़ लेना है, ठीक है ना, एकदम पढ़ ही लेना है इसको। अगर आप लोग बोलोगे तो मैं जैसे मुख्यमंत्री वाला, राजधानी राज्यपाल वाला एक बार और रिवीजन करा दूंगा जिन लोगों का पेपर थोड़ा लेट है, ठीक है ना। बाकी इसके अलावा जो महान पुरुष जैसे महात्मा गांधी हैं, भगत सिंह हैं, तो ये लोग कहाँ के रहने वाले हैं, इन लोगों का जन्म कब हुआ था, तो वहाँ से एक प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो युद्धाभ्यास है ना, युद्धाभ्यास से आपके मतलब कम से कम एक प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इसी तरह से इसी तरह से आपका कम से कम जीके में 10 से 12 प्रश्न तो मतलब एकदम क्लियर हो जाएगा, अगर ये सारा मतलब आप लोग तैयार कर रहे हो तो, ठीक है ना। तो इस पर आप लोगों को ध्यान देना है। आपका नेक्स्ट है, अभी जैसे ही आप लोग का डेढ़ सौ जीके मतलब एक सौ पचास को जीके का प्रश्न समाप्त होगा तो लास्ट में मैं करंट अफेयर्स का भी प्रश्न रिवीजन करा दूंगा। बस आराम से वीडियो देखते रहना। गणगौर किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तमिलनाडु, राजस्थान, असम और केरल है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो गणगौर है वो किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो गणगौर आपका राजस्थान का प्रमुख त्योहार है। गणगौर राजस्थान का प्रमुख त्योहार है। नेक्स्ट प्रश्न है, कठपुतली किस राज्य का नृत्य है? केरल, राजस्थान, गुजरात और तमिलनाडु। तो कठपुतली आपका राजस्थान का नृत्य है। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह को किसने शुरू किया था? व्यापारियों ने, किसानों ने, सिपाहियों ने, नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर सिपाहियों ने हो जाएगा, ठीक है ना। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह सिपाहियों ने शुरू किया था। उमा शंकर मिश्र का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उमा शंकर मिश्र का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? उमा शंकर मिश्र का संबंध सितार से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गीत गोविंद नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो गीत गोविंद नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। ये जो जयदेव है ना, जयदेव गीत गोविंद नामक पुस्तक के लेखक हैं। जयदेव गीत गोविंद नामक पुस्तक के लेखक हैं।
आपका नेक्स्ट के शहीद ए आजम के नाम से किसे जाना जाता है? तो शहीद ए आजम के नाम से किसे जाना जाता है? भगत सिंह जी को शहीद ए आजम के नाम से जाना जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, साहित्य के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार खेल, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है ना। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। उसके बाद से नीचे आपका दिया है द्रोणाचार्य पुरस्कार और अर्जुन पुरस्कार, तो ये आपके पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। खेल के क्षेत्र में जब पूछ देगा ना तो खेल के क्षेत्र में द्रोणाचार्य और अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कराची किस देश के किनारे बसा है? सीन, टिग्रिस, सिंधु और थेम्स है। इसका राइट आंसर आपका सिंधु हो जाएगा, ठीक है ना। कराची आपका सिंधु के किनारे बसा हुआ है। आपका यहाँ पर देश नहीं रहेगा, ठीक है ना। आपका यहाँ पर देश नहीं रहेगा, यहाँ पर आपका नदी रहेगा, ठीक है ना। आप लोग को उसको देख लेना है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एरिना किस खेल से संबंधित है? घुड़सवारी, ट्रैक, ट्रैक और रेंज और पिच है। तो इसका राइट आंसर आपका घुड़सवारी हो जाएगा। एरिना किस खेल से संबंधित है? तो एरिना आपका घुड़सवारी से संबंधित है। इस टाइप के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? आरबीआई, एसबीआई, पीएनबी और नॉन ऑफ these है। तो जो आपका बैंकों का बैंक है ना वो किसे कहा जाता है? बैंकों का bank RBI, Reserve Bank of India को कहा जाता है। बैंकों का बैंक आरबीआई को कहा जाता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट है, यमुना किसकी सहायक नदी है? गंगा, ब्रह्मपुत्र, दामोदर और राप्ती। तो यमुना आपका गंगा का सहायक नदी है। यमुना गंगा का सहायक नदी है। वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है? मणिक शाह, विष्णु देव साय, एन बीरेन सिंह और नेफी यूरियो। इसका राइट आंसर विष्णु देव साय हो जाएगा, ठीक है ना। वर्तमान में छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? तो वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री आपका विष्णु देव साय हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि श्री शंकर एम का संबंध किस खेल से है? तीरंदाजी से, एथलीट से, क्रिकेट से और घुड़सवारी से। तो श्री शंकर कुरूप का संबंध, श्री शंकर एम का संबंध किस खेल से है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। एथलेटिक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। श्री शंकर एम का संबंध आपका एथलेटिक्स से है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? चौदह अप्रैल, सात अप्रैल, आठ मई और चौदह जून। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस आपका कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को, ठीक है ना। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो इसरो के जो वर्तमान में अध्यक्ष है ना वो यश सोमनाथ है, ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह नारा किसने दिया?
तो सरफरोशी की तमन्ना, देखो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, मेरे दिमाग में अभी खटक रहा है कि यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। डॉक्टर समीर वी कामत ये डीआरडीओ के नए अध्यक्ष बने हैं, ठीक है ना। डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डीआरडीओ के जो नए अध्यक्ष हैं वो कौन बने हैं, ये पूछा जाने का संभावना है, ठीक है ना। डीआरडीओ के नए अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत हैं, कामत यहाँ पर रहेगा, ठीक है ना, देख लेना इसको। और शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर हैं, ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना। शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर हैं, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। आरबीआई के गवर्नर हैं, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। आपका नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, तो यह नारा किसका है? यह नारा आपका है राम प्रसाद बिस्मिल जी का। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, Ram Prasad Bismil is right answer. अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो अठारह सौ सत्तावन का जो क्रांति हुआ था उसके समय ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे ना वो लॉर्ड पामस्टर्न थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो वो लॉर्ड पामस्टर्न थे। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि उमा शंकर मिश्र का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सितार, बांसुरी, सरोद, नॉन ऑफ these है। तो ये जो उमा शंकर जी है ना, इनका संबंध किस वाद्य यंत्र से है? उमा शंकर का संबंध आपका सितार से है। उमा शंकर का संबंध आपका सितार से है। नेक्स्ट है, खानवा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? बाबर और मेदिनी राय, बाबर और राणा सांगा, बाबर और इब्राहिम लोदी और नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? खानवा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? तो बाबर और राणा सांगा के बीच, ठीक है ना। खानवा का जो युद्ध है वो किसके किसके बीच हुआ? तो वो आपका बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ। खानवा का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? तो बाबर और राणा सांगा के बीच हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है, ईवीएम का पूरा नाम क्या है? ईवीएम का जो पूरा नाम होता है ना वो क्या होता है? तो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन होता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिक वोटिंग मशीन ईवीएम का फुल फॉर्म होता है। अगले बार पूछा गया था, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। वर्तमान में भारत के अंतरिक्ष मंत्रालय किसके पास है? नरेंद्र मोदी, अनुराग ठाकुर, अर्जुन मुंडा और धर्मेंद्र प्रधान। वर्तमान में कौन क्या है, इससे रिलेटेड एक प्रश्न पूछा जाएगा, यहाँ से भी आपका एक नंबर बनता है, दो नंबर बनता है। वर्तमान में भारत का अंतरिक्ष मंत्रालय जो है ना वो नरेंद्र मोदी जी के पास है। वर्तमान में भारत का अंतरिक्ष मंत्रालय नरेंद्र मोदी जी के पास है। पूछ देगा कि वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है, तो वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। वर्तमान में भारत के खेल मंत्री अनुराग ठाकुर हैं। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री पूछ देगा, ठीक है ना। क्या पूछ देगा? कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री कौन है?
तो जो आपके कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री है ना, वो कौन है? वो अर्जुन मुंडा जी है। उसके बाद से धर्मेंद्र प्रधान दिया है। तो भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? भारत के जो शिक्षा मंत्री है ना, वो आपके धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। ये आपके पेपर में पूछे जाने के हंड्रेड परसेंट संभावना है, ठीक है ना। संभावना ना, ये पूछा ही जाएगा, हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा। फिर वर्तमान में भारत के अंतरिक्ष मंत्रालय नरेंद्र मोदी मोदी जी के पास है। वर्तमान में भारत के खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी हैं। वर्तमान में भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री अर्जुन मुंडा जी हैं। वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के बाद इसरो भारत के किस राज्य में रॉकेट लॉन्च पैड की स्थापना करेगा? तिरुवनंतपुरम, तमिलनाडु, असम और छत्तीसगढ़। तो इसका राइट आंसर तमिलनाडु हो जाएगा। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा के बाद इसरो भारत के किस राज्य में रॉकेट लॉन्च पैड का स्थापना करेगा? तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे ही आप लोग अग्निवीर का पेपर समाप्त होगा तो आप लोगों को बैठे नहीं रहना है, लगातार जिस तरह से पढ़ाई कर रहे हो ना इसी पर धार देते रहना है। जैसे ही आप लोग का ये खत्म होगा ना तो आप लोग का बीएसएफ का क्लास चालू हो जाएगा, बीएसएफ ट्रेडमैन का भर्ती आने वाला है। तो ये जितना भी जीके जीएस पढ़े हो ना उसमें भी काम आएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्तमान में, और जब वो बीएसएफ वाला चालू होगा तो शायद अब लाइव वाला सिस्टम हो जाएगा। देखो पेपर नज़दीक आ गया तब जाकर कंप्यूटर वम्प्यूटर के लिए मैं बोल दिया हूँ, आ जाएगा दो तीन दिन में, मतलब देखते हैं तो फिर लाइव भी आ जाएंगे, ठीक है ना। वाईफाई लग ही गया है। वर्तमान में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ शिंदे, पुष्कर सिंह धामी, सुखविंदर सिंह सुक्खू और प्रमोद सावंत। तो वर्तमान में जो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री है ना वो पुष्कर सिंह धामी है। वर्तमान में उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वो पुष्कर सिंह धामी है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? तो महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री है ना वो एकनाथ शिंदे हैं। और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है ना, हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है ना वो कौन है? तो वो सुखविंदर सिंह सुक्खू है। और गोवा के जो मुख्यमंत्री है ना, गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि वेदों की ओर लौटो यह नारा किसका है? दयानंद सरस्वती, लाल बहादुर शास्त्री, विनोबा भावे और बंकिम चंद्र चटर्जी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेदों की ओर लौटो यह नारा किसका है? तो वेदों की ओर लौटो यह नारा दयानंद सरस्वती जी का है। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किसने किया था? मंगल पांडे, बहादुर शाह जफर, सिपाहियों ने और नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर बहादुर शाह जफर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व मतलब पूरा नेतृत्व किसने किया था? तो बहादुर शाह जफर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शहनाई से, संतूर से, सितार से और बांसुरी से। तो इसका राइट आंसर आपका शहनाई हो जाएगा, ठीक है ना। बिस्मिल्लाह खां का संबंध आपका शहनाई से है।
पाकिस्तान से सटे भारतीय राज्य कौन कौन से हैं? भाई अपना दुश्मन देश पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान से सटे भारतीय राज्य कौन कौन से हैं आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। पाकिस्तान से सटे भारतीय राज्य आपका पंजाब हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया एंड लद्दाख हो गया, ठीक है ना। तो ये पाकिस्तान से सटे भारतीय राज्य है। हो सके तो पाकिस्तान से सटे जितने भी भारतीय राज्य है ना, इन राज्यों के मुख्यमंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है और राजधानी कहाँ पर है, ये आप लोग याद कर लेना। देखो यहाँ पर दिया हुआ है पंजाब, गुजरात, राजस्थान, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि राज्य के विधानमंडल का ऊपरी सदन कौन सा होता है? जो राज्य का विधानमंडल होता है तो ऊपरी सदन कौन होता है? लोकसभा, विधानसभा, विधान परि, विधान सभा, विधान परिषद, विधानसभा, नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर विधान परिषद हो जाएगा, ठीक है ना। राज्य के विधानमंडल का ऊपरी सदन कौन होता है? विधान परिषद होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय कौन सा है? सिक्किम उच्च न्यायालय, इलाहाबाद उच्च न्यायालय, पटना उच्च न्यायालय और जोधपुर उच्च न्यायालय। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत का जो सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है ना, वो आपका इलाहाबाद उच्च न्यायालय है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सिन्यू सिन्यू मैत्री अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच आयोजित हुआ? कजाकिस्तान, जापान, अमेरिका और फ्रांस। तो इसका राइट आंसर आपका जापान हो जाएगा, ठीक है ना। ये आप लोग को पता होना चाहिए, सिन्यू मैत्री अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच आयोजित हुआ? तो जापान इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? तो मुगल वंश का जो अंतिम शासक था ना, वो आपका बहादुर शाह जफर था। मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? तो मुगल वंश का जो अंतिम शासक था ना, वो आपका बहादुर शाह जफर था। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। लाल बहादुर शास्त्री कहाँ के रहने वाले थे? इस टाइप के प्रश्न अगली बार पूछे गए थे, ठीक है ना। बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो ये जो लाल बहादुर शास्त्री जी है ना, ये अपने उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के रहने वाले थे। आपका नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर, क्या शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है? अनुच्छेद 23 से 24, अनुच्छेद 18 से 20, अनुच्छेद 14 से 18 और नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर अनुच्छेद 23 से 24 हो जाएगा। शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है ना, वो अनुच्छेद 23 से 24 में है। नेक्स्ट है कि वर्तमान में भारत के थल सेना प्रमुख कौन है? वर्तमान में जो भारत के थल सेना प्रमुख है ना, वो आपके जनरल मनोज पांडे हैं। और, और नौसेना प्रमुख कौन है? जो आपके नौसेना प्रमुख है ना, ये आप लोग को पता होना चाहिए। जो आपके नौसेना प्रमुख है ना, वो कौन है? तो नौसेना जो प्रमुख है ना, वो आपके हरि हरि कुमार है, ठीक है ना। नौसेना प्रमुख आपके हरि कुमार है और ये बदलने वाले हैं, शायद तीस तारीख के बाद बदल जाए, मैं न्यूज देखा था, ठीक है ना। पूछ दिया कि नौसेना दिवस कब मनाया जाता है, तो नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को, ठीक है ना। चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है और वायुसेना के प्रमुख कौन है? वायुसेना के प्रमुख कौन है आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। वायुसेना के प्रमुख कौन है? वायुसेना के जो प्रमुख हैं विवेक राम चौधरी है। और वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है ना। आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है। आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है और थल सेना दिवस पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी किसे माना जाता है? लोकसभा अध्यक्ष, नीति आयोग के अध्यक्ष, भारत के महान्यायवादी और नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर आपका भारत का महान्यायवादी हो जाएगा। देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी आपका भारत के महान्यायवादी को माना जाता है। प्रश्न यहाँ पर दिया है कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय रविंद्रनाथ टैगोर है और जनगण मन के रचयिता भी रविंद्रनाथ टैगोर हैं। नेक्स्ट है कि लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? लौह पुरुष के नाम से सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जाना जाता है। लौह पुरुष के नाम से सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। गिनती करते जाना आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है। और इसके बाद आप लोगों का मैथ का प्रश्न आएगा, ठीक ना। और एक ही वीडियो में पूरा का पूरा साठ प्रश्न रहेगा, मतलब चार मॉक टेस्ट का सॉल्यूशन एक ही वीडियो में आएगा। इसके बाद तो उसके लिए भी आप लोग तैयार रहना। पेपर देने जाने से पहले एक डेढ़ घंटे का वो वीडियो होगा, उसको भी आप लोग एक बार देख लेना, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि नई दिल्ली किस नदी के किनारे बसा है? तो ये जो नई दिल्ली है ना, ये यमुना नदी के किनारे बसा है। नई दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट है कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? कबड्डी में सात खिलाड़ी होते हैं। कबड्डी में सात खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक, जिसे आरबीआई बोला जाता है, आरबीआई के गवर्नर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं और इसका कार्यकाल किताब में तो तीन वर्ष दिया था, लेकिन मैं गूगल करके देखा हूं ना तो वहां पर चार वर्ष दिखा रहा था, पांच वर्ष दिखा रहा था। तो अगर मतलब तीन वर्ष रहेगा ना तो तीन वर्ष ही आप लोगों को मारना है, क्योंकि किताब में यही दिया है।
नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि भारतीय भारत का स्पेस एजेंसी इसरो का पूरा नाम क्या है? अगले बार ये प्रश्न आपके पेपर में पूछा गया था। तो इसरो का फुल फॉर्म होता है ना इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ये आप लोगों को क्लियर पता होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि हरियाणा का राजधानी कहाँ पर है? तो जो आपका हरियाणा और पंजाब है ना, उसका राजधानी कहाँ पर है? वो चंडीगढ़ में है। Chandigarh is right answer. Paschim Bengal का राजधानी कोलकाता है, हिमाचल प्रदेश का राजधानी चेन्नई है, तमिलनाडु का राजधानी नहीं, हिमाचल प्रदेश का राजधानी शिमला है, तमिलनाडु का राजधानी चेन्नई है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह के विद्रोह के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो शिव कुमार शर्मा का संबंध आपका संतूर से है। शिव कुमार शर्मा का संबंध संतूर से है। चंद्रयान थ्री के लॉन्च होने और दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने का टाइम क्या है? तो दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने का टाइम यहाँ पर नहीं लिखा गया है, सिर्फ लॉन्च होने का टाइम लिखा गया है। दो बजकर पैंतीस मिनट पर चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ था, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि महिला प्रीमियर खेल यहाँ खेल रहेगा, महिला प्रीमियर खेल 2023 के उप विजेता टीम का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर आपका मुंबई इंडियंस हो जाएगा, ठीक है ना। महिला प्रीमियर खेल 2023 के उप विजेता का नाम आपका मुंबई इंडियंस है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि अन्नू रानी का संबंध किस खेल से है? तो अन्नू रानी का संबंध आपका जैवलिन थ्रो से है। अन्नू रानी का संबंध आपका जैवलिन थ्रो से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ना जाने कितनी बार इसको मैं आप लोगों को बता चुका हूं, ठीक है ना, तो ये गलत नहीं होना चाहिए। समीर बी कामत इसका राइट आंसर हो जाएगा। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के नए अध्यक्ष जो बने हैं ना, वो समीर बी कामत बने हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि न्यूनतम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? न्यूनतम लिंगानुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो दादर एवं नाग दादर एवं दमन एवं दीव है, ठीक है ना। मतलब सबसे कम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश आपका दमन एवं दीव है। नेक्स्ट प्रश्न है कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश आपका दिल्ली है। नेक्स्ट प्रश्न है राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ये आप लोगों का रिवीजन क्लास है, जितना आप लोगों को पढ़ना था उतना पढ़ चुके हो, ठीक है ना, तो इसलिए मैं सिर्फ एक ही ऑप्शन के बारे में बता रहा हूँ। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने किया?
तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी भारत ने किया, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुआ? तो स्वतंत्र भारत का जो पहली जनगणना है ना वो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। स्वतंत्र भारत का पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो इसका राइट आंसर आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। आईसीसी पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने जीता। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, अमरकंटक पठार से कौन सी नदी निकलती है? अमरकंटक पठार से आपका नर्मदा नदी निकलती है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। थल सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। और तीनों सेना के प्रमुख के बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है, पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार, छः, सात और ग्यारह। तो जो पोलो होता है ना उसमें चार खिलाड़ी होते हैं और वाटर पोलो में आपका सात खिलाड़ी होते हैं। वाटर पोलो में आपके सात खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वाटर पोलो में आपके सात खिलाड़ी होते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्लाइंग सिख जब बोलेगा ना तो मिल्खा सिंह हो जाएगा, और फ्लाइंग फिश बोल देगा ना, फ्लाइंग फिश बोल देगा ना तो वो क्या हो जाएगा, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। फ्लाइंग फिश के नाम से किसे जाना जाता है? तो वो माइकल फेल्प्स हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसे इसरो बोला जाता है, तो उसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय आपका बेंगलुरु में है। इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसरो का मुख्यालय आपका कहाँ पर है? बेंगलुरु में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि तमिलनाडु के राजधानी कहाँ पर है? तो आपका जो तमिलनाडु है ना उसका राजधानी आपका चेन्नई है। तमिलनाडु का राजधानी आपका चेन्नई है, आप सभी लोगों को क्लियर पता होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, त्रिपुरा के राज्यपाल कौन है? तो त्रिपुरा के राज्यपाल कौन है? त्रिपुरा के जो राज्यपाल है ना वो श्री इंद्रसेन रेड्डी हैं। त्रिपुरा के राज्यपाल श्री इंद्रसेन रेड्डी हैं। आपका नेक्स्ट है कि यक्षगान किस राज्य का नृत्य है? तो यक्षगान किस राज्य का नृत्य है? ये जो यक्षगान है ना ये कर्नाटक का नृत्य है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ना उसका शुरुआत आपका 10 मई अठारह सौ सत्तावन से हुआ था। देखो जितने लोग इस चैनल से पढ़े हो उतने लोगों का पूरा सही होना चाहिए। मैं नया प्रश्न इसलिए नहीं ला रहा हूं कि आप लोग बहुत ज़्यादा अब याद नहीं कर पाओगे, इसलिए रिवीजन करा रहा हूं। इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? मेगस्थनीज, बाणभट्ट, विष्णु शर्मा और जयदेव है। तो इसका राइट आंसर आपका मेगस्थनीज हो जाएगा, ठीक है ना। इंडिका पुस्तक के लेखक आपके मेगस्थनीज हैं। इंडिका पुस्तक के लेखक मेगस्थनीज हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे?
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष आपके व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ठीक है ना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, आगरा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये जो आगरा है ये यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है और दिल्ली भी यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये जो अर्जुन पुरस्कार है ना, ये आपका अर्जुन पुरस्कार जो है ना वो आपका खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो अर्जुन पुरस्कार आपका खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि शाहजहां के बचपन का नाम क्या था? तो शाहजहां के बचपन का नाम जो था ना वो आपका खुर्रम था। शाहजहां के बचपन का नाम खुर्रम था। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि नेट बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नेट बॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? आपके नेट बॉल में टोटल सात खिलाड़ी होते हैं। कबड्डी में भी सात खिलाड़ी होते हैं, वाटर पोलो में भी सात खिलाड़ी होते हैं। देखो यार, मैं 300 प्रश्न करा रहा हूँ ना, अगर किसी और चैनल पर आप लोग 300 प्रश्न पढ़ते तो कम से कम चार से पाँच घंटे लग जाते, पाँच छः घंटे भी लग जाते, लेकिन यहाँ पर उतना टाइम नहीं लूँगा, ठीक है ना, क्योंकि एक ही ऑप्शन के बारे में बता रहा हूँ। भारतीय रिजर्व बैंक के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे कम रहा? तो आरबीआई के किस गवर्नर का कार्यकाल सबसे कम रहा? अमिताभ घोष इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, Amitabh Ghosh is right answer. Next प्रश्न है, इसरो सूर्य अध्ययन के लिए कौन सा मिशन लॉन्च किया है? तो जो इसरो है ना वो सूर्य अध्ययन के लिए आदित्य अलेवन मिशन लॉन्च किया है, ठीक है ना, आदित्य एलेवन, आदित्य एलेवन यहाँ पर रहता है, ठीक है ना, इसको आप लोग देख लेना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि गुजरात की राजधानी कहाँ पर है? गुजरात का राजधानी आपका गांधीनगर है, ठीक है ना, गुजरात का राजधानी आपका गांधीनगर है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गुड़ी पर्व किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो गुड़ी पर्व जो है ना वो आपका महाराष्ट्र का प्रमुख त्योहार है। गुड़ी पर्व महाराष्ट्र का प्रमुख त्योहार है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसका नारा है? तो सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह आपका राम प्रसाद बिस्मिल जी का नारा है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसका नारा है? तो यह राम प्रसाद बिस्मिल जी का नारा है। नेक्स्ट प्रश्न है, उमा शंकर मिश्र का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उमा शंकर मिश्र का संबंध आपका सितार से है, ठीक है ना, उमा शंकर मिश्र का संबंध सितार से है। नेक्स्ट है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? इसका राइट आंसर आपका मुहम्मद बिन कासिम हो जाएगा, ठीक है ना। प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी आपका मुहम्मद बिन कासिम था। प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी आपका मुहम्मद बिन कासिम था।
नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत और चीन के बीच युद्ध कब हुआ? तो आपका भारत और चीन के बीच युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ। भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ। ये पूरा आप लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है कि भूरी क्रांति का संबंध किससे है? तो आपका भूरी क्रांति का जो संबंध है ना वो आपका खाद्य उत्पादन से है। भूरी क्रांति का संबंध आपका खाद्य उत्पादन से है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सबसे कम जनसंख्या वाला घनत्व केंद्र शासित प्रदेश है। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? इसका राइट आंसर अंडमान निकोबार द्वीप समूह हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राज्यसभा की अध्यक्षता कौन करता है? राज्यसभा की जो अध्यक्षता है ना वो उपराष्ट्रपति करता है। राज्यसभा की अध्यक्षता उपराष्ट्रपति करता है। अरुणाचल प्रदेश की और अरुणाचल प्रदेश राज्य की स्थापना कब हुआ? तो अरुणाचल प्रदेश राज्य का स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुआ। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। गोवा पुर्तगालियों से कब आज़ाद हुआ? तो गोवा पुर्तगालियों से कब आज़ाद हुआ? ये आपका उन्नीस सौ इकसठ में हुआ, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि संविधान सभा के इक्कीसवें संशोधन में कौन अधिकार उल्लेख है? संविधान सभा के इक्कीसवें संशोधन में कौन अधिकार उल्लेख है? तो प्राण व दैहिक आज़ादी हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बल्ब का आविष्कार कब हुआ था? अगली बार पूछा गया था बल्ब का आविष्कार कब हुआ था। इस बार ये भी पूछ सकता है कि बल्ब का आविष्कार किसने किया था? तो बल्ब का आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। बल्ब का आविष्कार कब हुआ था? तो बल्ब का आविष्कार आपका 27 जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ अस्सी में हुआ था, ठीक है ना। थॉमस अल्वा एडिसन ने बल्ब का आविष्कार 27 जनवरी 1880 में कर दिया। नेक्स्ट प्रश्न है कि कुछ बिहार ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ये जो कुछ बिहार ट्रॉफी है ना ये किस खेल से संबंधित है? आप सभी लोगों को ये बात क्लियर पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर आपका क्रिकेट हो जाएगा। कुछ बिहार ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर आपका दिया है कि सात रंगों की सात रंगों की घूमती हुई वस्तु दिखाई देती है, कैसी दिखाई देती है? तो वो श्वेत दिखाई देती है। अगले बार जीडी में ये प्रश्न पूछा गया था, सात रंगों की घूमती हुई वस्तु श्वेत दिखाई देती है। नेक्स्ट है कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया? तो जो कैबिनेट मिशन है ना वो भारत कब आया? और 24 मार्च 1946 को, ठीक है ना। 24 मार्च 1946 इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? तो आपका प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 18 में हुआ। 1914 से 18 में प्रथम विश्व युद्ध हुआ।
भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? तो आपका जो भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है ना वो आपका अशोक स्तंभ है। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सितार से है, ठीक है ना। पंडित रविशंकर का संबंध आपका सितार से है। पंडित रविशंकर का संबंध सितार से है। घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो घना पक्षी विहार आपका जो है ना वो कहाँ पर स्थित है? भरतपुर में स्थित है। घना पक्षी विहार भरतपुर में स्थित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत और किस देश के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास हुआ? तो भारत और किस देश के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास हुआ? तो भारत और मलेशिया के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास हुआ, ठीक है ना। भारत और मलेशिया के बीच हरिमऊ शक्ति अभ्यास हुआ। हाल ही में उड़ीसा के नए राज्यपाल कौन बनाए गए हैं? तो हाल ही में उड़ीसा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? रघुवर दास, ठीक है ना। हाल ही में उड़ीसा के नए राज्यपाल रघुवर दास बने हैं। आपका नेक्स्ट है कि रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना। रोहतांग जो रोहतांग दर्रा है ना वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हिमाचल प्रदेश का राजधानी आपका शिमला है, ठीक है ना। हिमाचल प्रदेश का राजधानी शिमला है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने भाषाओं को मान्यता दी गई है? संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने भाषाओं को मान्यता दी गई है? तो छह भाषाओं को मान्यता दी गई है। इसके बारे में तो मैं आप लोगों को एकदम बता ही चुका हूँ। दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर जो है ना वो राजस्थान में स्थित है। दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि दक्षिण का ब्रिटेन किसे कहा जाता है? दक्षिण का ब्रिटेन ग्रीन, दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहा जाता है, ठीक है ना। दक्षिण का ब्रिटेन किसे कहा जाता है? तो दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहा जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि बांग्लादेश में किस नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है? तो बांग्लादेश में ना, बांग्लादेश में किस नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है? बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड के राज्यपाल का नाम क्या है? तो उत्तराखंड के जो राज्यपाल है ना उनका नाम लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह है। नेक्स्ट प्रश्न है कि हड़प्पा की सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किसने की? दयाराम साहनी जी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज सबसे पहले करी थी। आपका नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ?
कोल्हापुर, बैरकपुर, दिल्ली और मेरठ है। तो इसका राइट आंसर आपका मेरठ हो जाएगा। अठारह का विद्रोह आपका मेरठ से प्रारंभ हुआ। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश कौन था? मैं आप लोग को कई बार बता चुका हूं, जीसी हिल्टन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश जीसी हिल्टन था। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश जीसी हिल्टन था। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। आपका नेक्स्ट यहाँ पर दिया है नोट करके, संविधान के बारे में कुछ है तो रिवीजन कर लो, अभी तो लिखने उखने से कोई फायदा नहीं होगा, बस सुनते रहो, ठीक है ना, बस सुनते रहो। आपका नेक्स्ट है कि यहाँ पर लिखा है संविधान सभा का अस्थायी सदस्य कौन है, कौन थे? तो वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएगा। संविधान सभा के अस्थायी सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएगा। संविधान सभा के प्रथम समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? तो बी एन राव हो जाएगा। भारत में संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को भारत में संविधान लागू हुआ। संविधान को बनाने में समय कितना लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन लगे थे संविधान को बनाने में, ठीक है ना। आपका यहाँ पर नेक्स्ट आगे दिया है राज्यसभा की बैठकों का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा की बैठकों का सभापति उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है कि 2023 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे मिला? तो 2023 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे मिला? दोनों लोगों को मिला। श्री चिराग चंद्र शेट्टी जी को भी मिला और श्री रंकी रेड्डी सालिक साईराज जी को भी मिला, ठीक है ना। ये भी मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ। देखो जितना भी मैं आप लोगों को बताया हूँ, मैं यही सोचकर बताया हूँ कि हाँ ये प्रश्न आपके पेपर में पूछा जाने का संभावना है, जिस टाइप के अगले बार पूछे गए थे वो सारा प्रश्न मैं आप लोगों को बताने का कोशिश किया हूँ। भारत के नए महान्यायवादी कौन है? तो भारत के जो नए महान्यायवादी है ना वो आर वेंकटरमणि हैं। और डीआरडीओ के अध्यक्ष तो आप लोगों को मैं बताया ही हूँ। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 का उप विजेता जो टीम है ना वो कौन है? तो वो आपका अपना प्यारा भारत हो जाएगा, ये उप विजेता टीम है। और विजेता टीम आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। आपका नेक्स्ट है कि पारुल चौधरी का संबंध किससे है? तो ये जो पारुल चौधरी है ना इनका संबंध किससे है? पारुल चौधरी का संबंध आपका दौड़ से है, ठीक है ना। पारुल चौधरी का संबंध आपका दौड़ से है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि चंद्रयान थ्री के रोवर का क्या नाम है? चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम आपका प्रज्ञान है। और चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम क्या है? तो चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम आपका विक्रम है, ठीक है ना। ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम प्रज्ञान है, दिमाग में बैठा लो। चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम प्रज्ञान है, चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम आपका क्या है? विक्रम है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो किश्तवाड़ जो राष्ट्रीय उद्यान है ना वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, अटल बिहारी वाजपेयी जी का समाधि यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर आप लोग समाधि कर लेना, ठीक है ना। समाधि स्थल का नाम क्या है? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी का समाधि स्थल का जो नाम है वो स्मृति स्थल है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर कि भारत का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? तो भारत का बगीचा किस राज्य को कहा जाता है? भारत का बगीचा बेंगलुरु को कहा जाता है। भारत का बगीचा बेंगलुरु को कहा जाता है। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस आपका चार फरवरी को मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है। नोबेल पुरस्कार से नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो प्रथम भारतीय महिला थी ना वो मदर टेरेसा थी। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला नोबेल मदर टेरेसा थी। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि स्वर कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? स्वर कोकिला के नाम से लता मंगेशकर जी को जाना जाता है। स्वर कोकिला के नाम से लता मंगेशकर जी को जाना जाता है। न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ पर है? तो न्यूजीलैंड का राजधानी कहाँ पर है? न्यूजीलैंड का राजधानी वेलिंगटन है, ठीक है ना। ऋषिकेश किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ऋषिकेश आपका गंगा नदी के किनारे बसा है। ऋषिकेश आपका गंगा नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो भाई वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं और पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं। वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं, पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो अमेरिका का राष्ट्रीय खेल आपका बेसबॉल है और भारत का राष्ट्रीय खेल आपका हॉकी है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर 2024 में चंद्र मिशन लूपेक्स को लॉन्च करेगा? तो इसका राइट आंसर आपका जाक्सा हो जाएगा। JAXA is right answer. Next प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि तमिलनाडु की राजधानी कहाँ पर है? तो तमिलनाडु की राजधानी कहाँ पर है? तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है, ठीक है ना। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था? अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक कमल और रोटी था। नेक्स्ट है कि विलायत खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? विलायत खां का संबंध आपका सितार से है, ठीक है ना। विलायत खां का संबंध आपका सितार से है। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की लड़ाई के दौरान भारत के पीएम कौन थे? तो उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की लड़ाई के दौरान भारत के पीएम कौन थे?
इसका राइट आंसर आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा, ठीक है ना। Pandit Jawaharlal Nehru is right answer. अभी आप लोगों के 150 गो जीके के प्रश्न समाप्त हो चुके हैं, मतलब सामान्य ज्ञान के, ठीक है ना। आप लोगों को करंट अफेयर्स का प्रश्न नहीं करा पाया हूँ, मतलब इससे पहले मैं जो स्पेशल करंट अफेयर्स का क्लास कराया हूँ ना, वो आप लोगों को जरूर कर लेना है। और जितना लोग मेरे एप्लीकेशन में मतलब उनचास रुपया पे करके जैसे बाई कोर्स वाला कोर्स लिए हुए हो ना, तो उतने लोग जैसे उसमें जितना भी करंट अफेयर्स का प्रश्न डाला गया है उसको जरूर आप लोग तीन चार बार पढ़ लेना, अच्छे से रिवीजन कर लेना, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने सामान्य विज्ञान के तरफ। आपका सामान्य, आप लोग गिनती करते जाना आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है। चेचक किसके द्वारा फैलता है? तो चेचक जो है ना वो विषाणु के द्वारा फैलता है, चेचक विषाणु के द्वारा फैलता है। आपका नेक्स्ट है कि परमाणु के नाभिक में उपस्थित होते हैं, परमाणु के नाभिक में क्या उपस्थित होते हैं? तो परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न है आवारा तत्व कहा जाता है, तो आवारा तत्व किसे कहा जाता है? आपका जो आवारा तत्व होता है ना वो हाइड्रोजन होता है। आवारा तत्व किसे कहा जाता है? तो आवारा तत्व हाइड्रोजन को कहा जाता है। आपका नेक्स्ट है कि रात्रि में तारों का टिमटिमाने का क्या कारण है? अपवर्तन, परावर्तन, विवर्तन और नॉन ऑफ these है। तो इसका राइट आंसर अपवर्तन हो जाएगा। रात्रि में तारों का टिमटिमाने का जो कारण है ना, तो अपवर्तन के कारण तारे टिमटिमाते हैं। केंद्रक का खोज किसने किया था? तो केंद्रक का खोज किसने किया था आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक का खोज किया था। रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्रक का खोज किया था। वसा में घुलनशील विटामिन है, इसका राइट आंसर आप लोग दो। ऐसा लग रहा है कि अभी भी मेरा दो दिन क्लास नहीं चल पाया तो उस टाइम तबीयत खराब था, तो अभी लग रहा है कि अभी भी नहीं सही हुआ है। वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन सा है? तो वो आपका के ई डी ए हो जाएगा, पूरा के ई डी ए पूरा का पूरा वसा में घुल जाता है, ठीक है ना। विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुलनशील विटामिन है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि एलपीजी गैस सिलेंडर में भरा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरा जाता है? ब्यूटेन भरा जाता है, ठीक है ना। एलपीजी गैस सिलेंडर में ब्यूटेन भरा जाता है। नेक्स्ट है कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है ना। कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड है। नेक्स्ट है मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग क्या है? तो मानव शरीर का जो सबसे बड़ा अंग है ना वो आपका त्वचा है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग आपका त्वचा है, ठीक है ना। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग आपका त्वचा है। डिप्थीरिया रोग किस अंग को प्रभावित करती है? डिप्थीरिया रोग किस अंग को प्रभावित करती है?
श्वास नली इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। डिप्थीरिया रोग किस अंग को प्रभावित करती है? तो डिप्थीरिया रोग श्वास नली को प्रभावित करती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जीव जंतुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जीव जंतुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, बायोलॉजी। आप लोग देखे होंगे जो लोग बायोलॉजी से पढ़ते हैं तो सबसे ज़्यादा जीव जंतुओं के बारे में बताया जाता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि शक्ति का मात्रक क्या होता है? तो जो आपका शक्ति का मात्रक होता है ना वो आपका वाट होता है। शक्ति का मात्रक क्या होता है? तो शक्ति का मात्रक आपका वाट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विटामिन की खोज किसने की? मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूँ, विटामिन का खोज फंक ने किया, ठीक है ना। विटामिन का खोज किसने किया? तो विटामिन का खोज फंक ने किया। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि जल को शुद्धिकरण में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? जल को शुद्ध करने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो क्लोरीन का किया जाता है। Chlorine is right answer. Next है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से आपका रतौंधी होता है, ठीक है ना। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। भोजन का कौन सा स्रोत सुरक्षा प्रदान करता है? भोजन का कौन सा स्रोत यहाँ पर सुरक्षा प्रदान करने के लिए बोला गया है, ठीक है ना। मतलब अगले वीडियो में कुछ लोग कंफ्यूजन में पड़ गए थे, उन्हें लगा कि मैं बोल रहा हूँ कि मतलब सबसे ज़्यादा ऊर्जा किस में मिलता है, तो ये वो वाला प्रश्न नहीं है, ठीक है ना। भोजन का कौन सा स्रोत सुरक्षा प्रदान करता है? तो विटामिन जो होता है ना वो सुरक्षा प्रदान करता है। और सबसे ज़्यादा जो ऊर्जा होता है ना वो कार्बोहाइड्रेट में मिलता है। आपका नेक्स्ट है कि क्रीम रंग की ग्रंथि कौन सी ग्रंथि होती है? तो क्रीम रंग की ग्रंथि कौन सी ग्रंथि होती है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, अग्नाशय इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्रीम रंग की ग्रंथि अग्नाशय होती है, ठीक है ना। ध्यान से देखते जाओ एक बार। नेक्स्ट है कि संतुलित भोजन में ऊर्जा की मात्रा कितनी होती है? तो आपको संतुलित भोजन में ऊर्जा की मात्रा तीन हजार कैलोरी होती है। नेक्स्ट है कि अनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं? तो अनुवांशिकी का जनक किसे कहते हैं? आपका जो अनुवांशिकी का जनक है ना मेंडल को कहते हैं। आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। देखो मैं ज़्यादा टाइम आप लोगों को सोचने के लिए नहीं दे रहा हूँ, लेकिन तभी भी सोच लेना है प्रश्न देखते ही। सीएनजी गैस का प्रमुख घटक है एथेन, ब्यूटेन, मीथेन और प्रोपेन है, तो इसका राइट आंसर आपका मीथेन हो जाएगा। सीएनजी गैस का प्रमुख घटक मीथेन है। नेक्स्ट है कि सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा है, तो जो आपका सबसे मीठी प्राकृतिक शर्करा है ना वो आपका फ्रैक्टोज है। सबसे मीठी जो प्राकृतिक शर्करा है वो आपका फ्रैक्टोज है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि एड्स किससे फैलता है? तो एड्स किससे फैलता है? एड्स विषाणु से फैलता है। एड्स विषाणु से फैलता है। प्रोटीन का खोज किसने किया? तो प्रोटीन का खोज किसने किया? आपका मुल्डर ने प्रोटीन का खोज किया।
आपका नेक्स्ट है कि मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग सूचना की चेतना भंडारण करता है? तो मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग सूचना का चेतना भंडारण करता है? सेरिब्रम इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, सेरिब्रम इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि सर्वप्रथम क्लोन किस जीव में पाया गया? तो सर्वप्रथम क्लोन किस जीव में पाया गया? भेड़ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आंख के द्वारा स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? आंख के द्वारा न्यूनतम देखने की दूरी कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर होता है। अगले साल ये आर्मी के पेपर में पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि गति के नियमों का प्रतिपादन किसने किया? तो गति के नियमों का प्रतिपादन न्यूटन ने किया। गति के नियमों का प्रतिपादन न्यूटन ने किया। धातुओं में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है? तो धातुओं में ऊष्मा का संचरण चालन विधि से होता है। धातुओं में ऊष्मा का संचरण चालन विधि से होता है। नेक्स्ट है कि अम्लीय वर्षा के लिए जिम्मेवार प्रमुख गैस है। अम्लीय वर्षा के लिए जो जिम्मेवार प्रमुख गैस है ना, एस ओ टू है, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी पर सर्वाधिक पाई जाने वाली अधातु है। पृथ्वी पर सबसे ज्यादा पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? ये आपका राइट आंसर ऑक्सीजन हो जाएगा। Oxygen is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष आपका दूरी का मात्रक है, ठीक ना। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष आपका दूरी का मात्रक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि हार्मोन्स की कमी से मनुष्य में क्या होता है? हार्मोन्स की कमी से मनुष्य कैसा हो जाता है? तो वो बौना हो जाता है, ठीक है ना। हार्मोन्स की कमी से मनुष्य बौना हो जाता है। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया? तो आपका जो हाइड्रोजन बम है ना, उसका आविष्कार किसने किया? हाइड्रोजन बम का आविष्कार आपका एडवर्ड टेलर हो जाएगा, ठीक है ना। एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है, बैक्टीरिया की खोज किसने किया? तो बैक्टीरिया का खोज किसने किया? ल्यूयेन हॉक इसका राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल की सबसे निचली परत है। वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्षोभ मंडल कहते हैं, ठीक है ना। वायुमंडल की सबसे निचली परत को क्षोभ मंडल कहते हैं। नेक्स्ट है कि किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है पूरा का पूरा प्रकाश का प्रकीर्णन से रिलेटेड मतलब जितना भी प्रश्न बनता है ना, वो आप लोगों को एक बार रिवीजन कर लेना है, देख लेना है। चार ए, मतलब चार प्रश्न इससे बनेंगे, यहाँ से एक प्रश्न आपके पेपर में जरूर पूछे जाएंगे, तो इसको एक बार आप लोग पढ़ लेना, ठीक है ना, इसके बारे में। आपका नेक्स्ट है यहाँ पर कि निम्न में से एक लिंगी पादप है। अगले बार अग्निवीर जीडी के पेपर में पूछा गया था, एक लिंगी पादप जो है ना वो पपीता होता है, पपीता इज राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है क्या गन्ने में कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? तो जो गन्ना होता है ना, जो उखिया होता है ना, उसमें आपका सुक्रोज पाया जाता है। गन्ने में कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है? तो सुक्रोज पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वाधिक वजन सहने वाली हड्डी कौन सी है? सबसे ज्यादा जो वजन सहने वाली हड्डी है ना वो टिबिया है, क्योंकि टिबिया पैर में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है गेहूं में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो गेहूं में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अगले बार अग्निवीर जीडी के पेपर में प्रश्न पूछा गया था। गेहूं में ग्लूटामिक अम्ल पाया जाता है। गेहूं में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो गेहूं में ग्लूटामिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है ना, गेहूं में ग्लूटामिक अम्ल पाया जाता है। कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो कुत्ता का वैज्ञानिक नाम क्या है? नाम से ही लग रहा है कैनिस फैमिलियर्स हो जाएगा, ठीक है ना, कुत्ता का वैज्ञानिक नाम कैनिस फैमिलियर्स हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वायु दाब को मापने वाला यंत्र है। वायु दाब को मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो वो आपका बैरोमीटर हो जाएगा। वायु दाब को मापने वाला जो यंत्र होता है ना उसे बैरोमीटर कहते हैं। बैरोमीटर से वायु दाब का यंत्र मापा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है वायु दाब मापा जाता है बैरोमीटर से, ठीक है ना। नेक्स्ट है कि टाइफाइड रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो जो टाइफाइड रोग होता है ना वो आपका आंत को प्रभावित करता है। टाइफाइड रोग टाइफाइड रोग आंत को प्रभावित करता है। नेक्स्ट है कि दूध का पीएच मान कितना होता है? तो जो आपका दूध होता है ना उसका पीएच मान आपका होता है छः दशमलव चार, छः पॉइंट चार दूध का पीएच मान होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि मनुष्य में दांत कितने प्रकार के होते हैं? तो जो मनुष्य होते हैं, हम लोग जो होते हैं, तो दांत हम लोग के चार प्रकार के होते हैं, ठीक है ना, चार प्रकार के हम लोग के दांत होते हैं। नेक्स्ट है कि मानव वीर्य में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो मानव वीर्य में कौन सी शर्करा पाई जाती है? फ्रैक्टोज इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, मानव वीर्य में फ्रैक्टोज पाया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर क्या निम्न में से दीर्घ मात्रिक खनिज तत्व है? कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर ये सब के सब हो जाएगा, ठीक है ना, दीर्घ मात्रिक खनिज तत्व ये सब है। आपका नेक्स्ट है कि जल का अवशोषण किस भाग में होता है? तो जो आपका जल का अवशोषण होता है ना वो किस भाग में होता है? तो वो बड़ी आंत में होता है। जल का अवशोषण आपका बड़ी आंत में होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि हड्डियों को मजबूत बनाने वाला तत्व कौन सा है? तो हड्डियों को मजबूत बनाने वाला तत्व आपका कैल्शियम है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी हास्य गैस है? मतलब हास्य गैस का सूत्र क्या होता है? तो एन टू ओ होता है, ठीक है ना। हास्य गैस का सूत्र आपका एन टू ओ होता है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो जो पीतल है ना वो किसकी मिश्र धातु है? वो तांबा और जिंक का मिश्र धातु है। पीतल तांबा व जिंक का मिश्र धातु है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि मछलियों का उत्सर्जी अंग है, तो मछलियों का उत्सर्जी अंग क्या है? वृक्क होता है, ठीक है ना। मछलियों का उत्सर्जी अंग वृक्क होता है। आपका नेक्स्ट है कि मानव का स्वर यंत्र है, तो जो मानव का स्वर यंत्र है ना वो आपका लेरिंग्स हो जाएगा। लेरिंग्स इज राइट आंसर. मानव का स्वर यंत्र लेरिंग्स होता है। नेक्स्ट प्रश्न है त्वचा का रंग किसे बना होता है? तो जो त्वचा का रंग है ना वो मेलानिन से बना होता है। यही डिसाइड करता है कि काले हैं कि दिल वाले हैं कि गोरे हैं, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, मतलब दिल वाले तो डिसाइड नहीं करेगा वो, तो मेरे भाई कोई और ही डिसाइड करेगा। ज्वालामुखी से निकलने वाली गैस है, ज्वालामुखी से जो निकलने वाली गैस है ना सल्फर डाइऑक्साइड है। ज्वालामुखी से निकलने वाली गैस सल्फर डाइऑक्साइड है। लोहे को जंग से बचने हेतु किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो लोहे को जंग से बचने हेतु किसकी परत चढ़ाई जाती है? जस्ता का, ठीक है ना। लोहे को जंग से बचने हेतु जस्ता का परत चढ़ाया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि कार्बन का अस्थायी अपरूप है, हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन और उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्बन का जो अस्थायी अपरूप होता है ना वो ग्रेफाइट होता है। कार्बन का अस्थायी अपरूप ग्रेफाइट होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, प्रमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, थैलेमस और हाइपोथैलेमस। तो इसका राइट आंसर प्रमस्तिष्क हो जाएगा। मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग प्रमस्तिष्क होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा नर युग्मक है? निम्न में से कौन सा नर युग्मक है? तो शुक्राणु इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। शुक्राणु इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न है कोशिका का इंजन किसे कहा जाता है? तो कोशिका का इंजन राइबोसोम को कहा जाता है, ठीक है ना। कोशिका का इंजन आपका राइबोसोम को कहा जाता है। अभी रिवीजन कर रहे हो ना, ये प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप भूलोगे नहीं। हृदय का अध्ययन क्या कहलाता है? जो हृदय का अध्ययन है वो क्या कहलाता है? तो वो कार्डियोलॉजी कहलाता है। हृदय का अध्ययन कार्डियोलॉजी कहलाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि गाजर के लाल रंग का कारण है। गाजर के लाल रंग का जो कारण होता है ना, आ, गाजर के लाल रंग का कारण, नारंगी रंग का कारण, वो आप लोगों को बताना है, ठीक है ना, क्योंकि लाल रंग और नारंगी रंग में कंफ्यूजन में पड़ जाओगे। नेक्स्ट प्रश्न है, सर्च मारकर देखोगे तो नहीं कंफ्यूजन में पड़ोगे। पुष्पीय पौधों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? तो पुष्पीय पौधों का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? फेनेरो गेम्स में किया जाता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है। विद्युत प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। इंसुलिन की खोज किसने की? तो इंसुलिन की खोज किसने की? आपका इंसुलिन का खोज बैटिंग ने किया, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया?
तो इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया? इलेक्ट्रॉन का खोज ना जे जे थॉमसन ने किया। इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉमसन ने किया। संसार में सबसे लंबा वृक्ष कौन सा है? तो संसार में सबसे लंबा वृक्ष आपका सिकोया है, ठीक है ना। नेक्स्ट है कि मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? मानव शरीर का जो सामान्य तापमान होता है ना वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर कि ईस्ट और मशरूम है, ईस्ट और मशरूम क्या है? तो वो आपका एक फफूंद है, ठीक है ना, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग कौन सा है? तो मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग जो है ना वो आपका हृदय है, बार बार धक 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 धड़कते रहता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। उड़ते हुए विमान की ऊंचाई मापने के लिए अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है। निम्न में से कौन सा पदार्थ मीठा है फिर भी शर्करा नहीं है? तो निम्न में से कौन सा पदार्थ मीठा है फिर भी शर्करा नहीं है? इसका राइट आंसर आपका सैकरीन हो जाएगा। Saccharin is right answer. Next प्रश्न है कि दही और खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दही और खट्टे दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस वनस्पति तेल का उपयोग वाटरप्रूफ कपड़ा तैयार करने में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किस वनस्पति तेल का उपयोग वाटरप्रूफ कपड़ा तैयार करने में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका कुसुम हो जाएगा, ठीक है ना। कुसुम से आपका वाटरप्रूफ कपड़ा तैयार किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि डीएनए के अणुओं के संयोजन में कितने प्रकार के नाइट्रोजनी समाक्षार भाग लेते हैं? डीएनए के अणुओं के संयोजन में कितने प्रकार के नाइट्रोजनी समाचार भाग लेते हैं? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका चार हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है? तो आपका वनस्पति विज्ञान का जनक कौन है? इसका राइट आंसर थियोफ्रेस्टस हो जाएगा, ठीक है ना। वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेस्टस हैं। किस जनन में युग्मकों का निर्माण होता है? किस जनन में युग्मकों का निर्माण होता है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। लैंगिक जनन में युग्मकों का निर्माण होता है। लैंगिक जनन में युग्मकों का निर्माण होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट के पाचन का प्रमुख अंतिम उत्पाद है? तो इसका राइट आंसर आपका ग्लूकोज हो जाएगा, ठीक है ना। Glucose is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह है क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा?
मैरासम्स हो जाएगा, ठीक ना, marasmus is right answer. Next प्रश्न है क्या किसानों किसमें प्रजनन बाहर पाया जाता है? तो किसमें प्रजनन बाहर पाया जाता है? देखो मेंढक में प्रजनन बाहर पाया जाता है, ठीक ना, मेंढक में प्रजनन बाहर पाया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि एथलीट को सबसे ज्यादा ऊर्जा किसमें मिलती है? एथलीट को सबसे ज्यादा ऊर्जा किससे मिलती है? इसका राइट आंसर कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा। एथलीट को सबसे ज्यादा ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट से मिलती है और सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट चावल में पाया जाता है। भारत में सर्वाधिक, यहाँ पर लिखा गया कि भारत में सर्वाधिक होने वाली टीबी तपेदिक है। इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका फेफड़ा की हो जाएगा, ठीक है ना, सबसे ज्यादा फेफड़ा वाला ही टीबी होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? आरबीसी का जो कब्रिस्तान होता है ना, किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है। आरबीसी का कब्रिस्तान प्लीहा को कहा जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि भोजन की ऊर्जा को किस यंत्र में मापते हैं? तो भोजन की ऊर्जा को बाम कैलोरीमीटर में मापते हैं। भोजन की ऊर्जा को बाम कैलोरीमीटर में मापते हैं। चिंपांजी कितने जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं? चिंपांजी में कितने जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो 24 जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। मनुष्य में 23 जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि तीव्र गति से बनने वाली विटामिन है। सबसे तेज बनने वाली जो विटामिन होती है ना, वो आपका डी होता है। सूर्य के उष्मा से भी विटामिन डी ही मिलता है। आपका नेक्स्ट है कि केले के छिलके पर पैर फिसलने का कारण है। केले के छिलके पर पैर फिसलने का कारण क्या है? घर्षण कम हो जाएगा, ठीक है ना। कम घर्षण के कारण मतलब जैसे केले के छिलके पर जब हम लोग पैर रखते हैं तो वो फिसल जाता है। सबसे भारी गैस होती है, तो जो सबसे भारी गैस होती है ना, वो कौन होता है? रेडान हो जाएगा। सबसे भारी गैस आपका रेडान हो जाएगा, ठीक है ना। सबसे भारी गैस आपका रेडान हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि प्रोटीन ग्राही होते हैं, तो प्रोटीन ग्राही आपके क्षार होते हैं, ठीक है ना। प्रोटीन ग्राही क्षार होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रोटीन में कौन सा तत्व पाया जाता है? जो प्रोटीन होता है जिससे हम लोग का शरीर निर्माण करता है, तो इसमें कौन सा तत्व पाया जाता है? नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है ना। प्रोटीन में कौन सा तत्व पाया जाता है? नाइट्रोजन पाया जाता है। जंग का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जो जंग का रासायनिक सूत्र होता है ना, F E two O three होता है। जंग का रासायनिक सूत्र F E two S O three होता है। क्या होता है? F E two O three होता है, यस नहीं होता है, ठीक है ना। इसको आप लोग देख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, और एक आता है नौसादर का पूछता है, ठीक है ना। N H four C L बार बार पूछता है नौसादर का, तो इसको यहाँ पर ये भी देख लेना, N H four C L ये नौसादर का होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि इमली और अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आपके पेपर में पूछे जाने के हंड्रेड परसेंट संभावना है, ठीक है ना। इमली और अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर इसका राइट आंसर आपका टार्टरिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है ना। इमली और अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। खट्टे चीजों में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, क्या किसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? सबसे ज्यादा वसा किसके दूध में पाया जाता है? तो सबसे ज्यादा वसा आपका भैंसिया के दूध में पाया जाता है, ठीक है ना। सबसे ज्यादा वसा आपका भैंसिया के दूध में पाया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि लार के पाचन में मदद करती है, तो लार के पाचन में क्या मदद करता है? वो आपका स्टार्च हो जाएगा, ठीक है ना। लार के पाचन में आपका स्टार्च मदद करता है। नेक्स्ट प्रश्न है क्या दही से मक्खन को कौन सी विधि से अलग किया जाता है? दही होता है, दही से मक्खन को कौन से विधि से अलग किया जाता है? अपकेंद्रक विधि से अलग किया जाता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव द्वारा उत्सर्जित किया जाने वाला पदार्थ है। मानव द्वारा उत्सर्जित किया जाने वाला जो पदार्थ है ना, ये आपका ये आपका क्या हो जाएगा? यूरिक अम्ल हो जाएगा। यूरिक अम्ल इज राइट आंसर. अब कुछ लोग बोलेंगे कि पसीना भी है, बहुत सारी चीजें वो लोग बोलेंगे। यूरिक अम्ल बुक में दिया था, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि मनुष्य की मुख गुहा में कुल कृंदक दांतों की संख्या होती है, कितनी होती है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, आठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनुष्य के मुख गुहा में कुल कृंतक दांतों की संख्या आपका आठ होता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है कि पीयूष ग्रंथि पर नियंत्रित करने वाली ग्रंथि है। पीयूष ग्रंथि पर नियंत्रित करने वाली ग्रंथि हाइपोथैलेमस है। नेक्स्ट है कि मानव हृदय में कितने कपाट पाए जाते हैं? तो मानव हृदय में कितने कपाट पाए जाते हैं? चार कपाट पाए जाते हैं। नेक्स्ट है कि आपका सबसे भारी किरण है, जो सबसे भारी किरण होता है ना, वो हो जाएगा अल्फा इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि ध्वनि किस माध्यम में गमन करती है? तो ध्वनि किस माध्यम में गमन करती है? निर्यात इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार प्रमुख गैस कौन सा है? ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार प्रमुख गैस सी ओ टू हो जाएगा, ठीक है ना। C O two is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि सबसे प्रबल अम्ल है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका एच सी एल हो जाएगा। बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है क्या निम्न में से द्वितीय उपभोक्ता है? तो निम्न में से द्वितीय उपभोक्ता आपका मनुष्य होता है, ठीक है ना। मनुष्य द्वितीय उपभोक्ता होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस रंग में बिल्कुल नहीं होती है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस रंग में बिल्कुल नहीं होती है? तो आपका राइट आंसर हरा हो जाएगा, ठीक है ना। लग रहा है कि ये बोर्ड भी थोड़ा बहुत हीट हो गया है।
आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि आवर्त सारणी में कितने ब्लॉक होते हैं? आवर्त सारणी में आपके टोटल चार ब्लॉक होते हैं, एस पी डी एफ। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्तमान में कुल ज्ञात तत्व हैं, तो वर्तमान में कुल ज्ञात तत्व 118 है, ठीक है ना। वर्तमान में कुल ज्ञात तत्व 118 है। सर्वप्रथम परमाणुओं के बारे में किसने बताया था? तो सर्वप्रथम परमाणुओं के बारे में जॉन डाल्टन ने बताया था। नेक्स्ट प्रश्न है, शरीर में लोहे की कमी से क्या होता है? तो शरीर में लोहे की कमी से आपका एनीमिया होता है। शरीर में लोहे की कमी से आपका एनीमिया होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मानव में पाचन की क्रिया कहाँ से प्रारंभ होती है? तो मानव में पाचन का क्रिया मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। मानव में पाचन का क्रिया मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। नेक्स्ट है कि शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी है? तो आपके शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी है? मेसेटर, मेसेटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी मेसेटर होता है। मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग है। मनुष्य के शरीर का प्रमुख श्वसन अंग आपका फेफड़ा होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि शर्करा को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। शर्करा को नियंत्रित करने वाला हार्मोन आपका इंसुलिन होता है। शर्करा को नियंत्रित करने वाला हार्मोन इंसुलिन होता है। पेसमेकर किससे संबंधित है? तो आपका पेसमेकर हृदय से संबंधित है। पेसमेकर हृदय से संबंधित है। नेक्स्ट है ईईजी किससे संबंधित है? तो ईईजी किससे संबंधित है? वो आपका मस्तिष्क हो जाएगा, ठीक है ना। ईईजी आपका मस्तिष्क से संबंधित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि शुक्राणु का निर्माण कहाँ पर होता है? तो जो शुक्राणु का निर्माण होता है ना, वो आपका वृषण में होता है। शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, यहाँ पर दिया है कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो कोशिका का अध्ययन है ना, वो क्या कहलाता है? कोशिका का अध्ययन आपका साइटोलॉजी कहलाता है। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवाणु जनित रोग है। तो जीवाणु जनित रोग कौन सा है, ये आप लोगों को क्लियर पता होना चाहिए। तपेदिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। जीवाणु जनित रोग आपका तपेदिक हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि जीवाणु जनित रोग है, तो ये तो दो दो बार दे दिया है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है क्या निम्न में से सबसे भारी तत्व है? निम्न में से सबसे भारी जो तत्व है ना, वो कौन सा है? ऑस्मियम है। सबसे भारी तत्व आपका ऑस्मियम है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि पौधे में, पौधों में भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? पौधों में भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? तो पौधों में भोजन बनाने की क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है, ठीक है ना। पौधों में भोजन बनाने की क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। हाईलाइटेड प्रश्न था। सबसे अधिक अस्थायी परितंत्र है कहाँ? नदी में। इसका राइट आंसर समुद्र हो जाएगा, ठीक है ना। समुद्र इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई होती है, तो वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? भाई चश्मा वश्मा थोड़ा निकाल दें, लेकिन लाइट लग रहा है ना निकालेंगे।
जाति इसका हो जाएगा। वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई जाति होती है। नेक्स्ट है आकार में सबसे छोटा, आकार में सबसे छोटा तत्व है, तो आकार में जो सबसे छोटा तत्व होता है वो हीलियम होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि दूध किस प्रकार का कोलाइडी विलयन है? तो दूध किस प्रकार का कोलाइडी विलयन है? इसका राइट आंसर पायस हो जाएगा। दूध किस प्रकार का कोलाइडी विलयन है? तो पायस is right answer. Next प्रश्न है कि मुख में अर्धपचित भोजन कहलाता है। मुख में अर्धपचित भोजन आपका बोलस कहलाता है। मुख में अर्धपचित भोजन बोलस कहलाता है। मूत्र का हल्का पीला रंग किसके कारण होता है? तो मूत्र का हल्का पीला रंग किसके कारण होता है? यूरोक्रोम वर्णक के कारण होता है, ठीक ना। यूरोक्रोम वर्णक के कारण मूत्र का हल्का पीला रंग होता है। घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो आपका जो घेंघा रोग है ना, फेमस है, आयोडीन की कमी से होता है। घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नवजात शिशु की नब्ज दर प्रति मिनट है कितना है? आप सभी लोगों को क्लियर पता होना चाहिए। 120 से नौ, एक सौ बीस से 160 ही हो जाएगा, ठीक है ना। नवजात शिशु की नब्ज दर आपका 120 से 160 ही हो जाएगा। आपका नेक्स्ट है कि तंत्रिका तंत्र की क्रियात्मक इकाई किसे कहा जाता है? तो तंत्रिका तंत्र का क्रियात्मक इकाई किसे कहा जाता है? आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, न्यूरॉन को कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रथम परखनली शिशु का नाम है। प्रथम परखनली शिशु का नाम लुइस है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है, हर्ट्ज की इकाई क्या है? तो हर्ट्ज का इकाई क्या है आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, आवृत्ति इसका मात हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है क्या ध्वनि की चाल सबसे कम किसमें होती है? ध्वनि की चाल सबसे कम आपका किसमें होता है? निर्वात में होता है, ठीक है ना, निर्वात रहेगा, याद रखना, निर्वात इसका राइट आंसर रहेगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है कि भारतीय पारिस्थितिकी के जनक हैं, भारतीय पारिस्थितिकी के जनक कौन है? तो वो आपका प्रो आर डी मिश्रा है, ठीक ना, pro R D Mishra is right answer. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है? ये सब में होता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि सबसे बड़ा पुष्प है, सबसे बड़ा पुष्प जो है ना वो आपका ये रेफ्लेसिया होता है, सबसे बड़ा पुष्प आपका रेफ्लेसिया होता है। हाइड्रा किस वर्ग में आता है? तो हाइड्रा किस वर्ग में आता है आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सिलेंट्रेटा, ठीक है ना। हाइड्रा किस वर्ग में आता है? तो सिलेंट्रेटा इज राइट आंसर. आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है कि सामान्य परमाणु से मिलकर बना होता है, सामान्य परमाणु से मिलकर क्या बनता है? तत्व बनता है, ठीक है ना। समान परमाणु से मिलकर आपका तत्व बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है क्या निम्न में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? तो निम्न में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? ये जो आपके सामने तीन को दिख रहा है ना, हिसाब ऑप्शन हम लोग बना लेते हैं उपरोक्त सभी, ठीक है ना।
लास्ट वाला ऑप्शन हम लोग क्या बना लेंगे, उपरोक्त सभी बना लेंगे, और उपरोक्त सभी बनाकर और इसी पर हम लोग को सही पर सही का ट्रिक लगा देना है, ठीक है ना। ये चारों मतलब तीनों सही हो जाएगा, प्राकृतिक बहुलक, स्टार्च, ग्लाइकोजन और प्रोटीन, ये तीनों है। आपका नेक्स्ट है कि प्लेग रोग किससे फैलता है, तो जो प्लेग रोग है ना वो किससे फैलता है, वो आपका चूहा से फैलता है। प्लेग रोग चूहा से फैलता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर क्या दिया है, इसको थोड़ा सा टांग कर ऊपर लेकर चलते हैं क्योंकि आप लोगों को पता नहीं सही से दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। यहाँ पर इसको कर लेते हैं, देखो इधर उधर भाग रहा है, भाग ले, हाँ बस रुक। आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जीन शब्द किसने दिया, तो जॉनसन ने दिया, ठीक ना, जीन शब्द जॉनसन ने दिया। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर क्या दिया है, इसको भी थोड़ा ऊपर ही टांग देते हैं। आपका नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि सजीव जगत की सजीव जगत की सबसे छोटी कोशिका जो होता है ना वो क्या होता है, सजीव जगत का सबसे छोटा कोशिका आपका माइकोप्लाज्मा होता है, सबसे बड़ा कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य में निषेचन कहाँ से होता है, आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर फुलोपियस ट्यूब में हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है भाई, चार प्रश्न और बचा है, चारों आप लोगों को पूरा देख ही लेना है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न है कि मानव शरीर में मिश्रित ग्रंथि है, तो मानव शरीर में मिश्रित ग्रंथि कौन सी है, अग्नाशय होता है, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है, नेक्स्ट प्रश्न है कि गुर्दे की क्रियात्मक इकाई है, गुर्दे की क्रियात्मक इकाई है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर आपका नेफ्रॉन हो जाएगा, ठीक है ना। आपका नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर दिया है, नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि आवृत्ति का मात्रक है, आवृत्ति का मात्रक है, हर्टज का मात्रक, मतलब हर्टज इज राइट आंसर है, ठीक है ना। आवृत्ति का मात्रक हर्टज होता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि आकाश नीला क्यों दिखाई देता है, तो आकाश नीला क्यों दिखाई देता है, बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है। प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है, ये तीन सौ वाला नंबर है, ठीक है ना, डेढ़ सौ समझ लो तीन सौ वाला है, अरे ना भागने देंगे। आपका यहाँ पर है कि थर्मामीटर कौन सा द्रव भरा जाता है, थर्मामीटर में क्या भरा जाता है, तो पारा भरा जाता है। अब आप लोगों को हमारे तरफ से बेस्ट ऑफ लक। आज जो आप लोग का मैराथन क्लास हुआ है बहुत खतरनाक हुआ है, तीन सौ प्रश्न में पता नहीं, अभी तो मैं टाइम भी नहीं देखा हूँ कितना टाइम में करा दिया हूँ। बाकी अब जितना लोग भी कल पेपर देने जा रहे हो तो ये मेरा नंबर ले लो, ठीक है ना, उन्यासी जीरो चौवन उनहत्तर पाँच सौ पंद्रह, ठीक है ना, पाँच एक पाँच रहेगा, पाँच सौ पंद्रह रहेगा। जो लोग जानते हो वो लोग लिख लो, नहीं तो मत लिखो, ठीक है ना, बता दे रहा हूँ भाई, ऐसा ऐसा कभी कभी बोल देता हूँ। उन्यासी जीरो चौवन उनहत्तर पाँच सौ पंद्रह। जितने लोगों का पेपर कल है तो इस इस पर आप लोग जो भी क्वेश्चन आएगा तो जरूर इस पर बताना, ठीक है ना, मैसेज कर देना ताकि दूसरे भाइयों को भी पता चले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।